akhilesh yadav का जब मैंने ये वाला पोस्टर देखा तो मुझे लगा कि akhilesh yadav ने खुद तो ट्वीट नहीं किया होगा और हो सकता है किसी ने मीम बना दिया हो, क्योंकि मीम बनाना बहुत आसान है। लेकिन इसको वेरीफाई करने के लिए जैसे ही मैं akhilesh yadav के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर जाता हूं तो वहां पता चलता है कि वास्तव में akhilesh yadav ने इसको शेयर किया हुआ है। अब थोड़ी हंसी भी है, थोड़ा मजाक भी लगा और समझने की बड़ी कोशिश कर रहे हैं akhilesh yadav कर रहे हैं तो कर क्या रहे हैं कि सांड से मरने के बाद आपको मुआवजा मिलेगा। शहर में तो अमूमन ये कोई समस्या में मिलती नहीं, लेकिन जैसे ही, अ, फिर मैं जाता हूं कि थोड़ा दो तीन तीन दिन पहले कि akhilesh yadav ने जब आज तक का वो जो कार्टून वाला जो वीडियो ना उसको जब शेयर किया, अब उसको देख के मैं फिर दोबारा कंफ्यूजन में था कि मैंने कहा इसको शेयर आखिर akhilesh yadav ने क्यों किया है। कार्टून वाले वीडियो में था क्या कि योगी आदित्यनाथ हो गए, मोदी जी हो गए और akhilesh yadav, तीनों एक दूसरे का उठा पटक कर रहे हैं, कोई इधर फेंक रहा है, कोई उधर फेंक रहा है। मैंने कहा इसका क्या लॉजिक है यार, सरकार तो आपकी बनती दिखाई नहीं दे रहा कार्टून के अंदर। ऐसा कार्टून में तो क्या कुछ भी करा सकते हैं, क्योंकि डिफेमेशन नहीं लगता है। तो ठीक है, क्यों शेयर किया, हम भी कंफ्यूज में आ गए akhilesh yadav करना तो चाह रहे हैं तो क्या करना चाह रहे हैं। जैसे मैं आज तक कहता हूं तो कई सारे लोगों के दिमाग में आता है कि अच्छा अंजना ओम कश्यप वाला चैनल, तो वैसे तो मैं चाह रहा था कि एक डिटेल वीडियो बनानी शुरू मैंने कर दिया सीरीज को लेकर के, जब मैं पूरा मीडिया हाउसेस यूपीए के टाइम और एनडीए के टाइम में क्या क्या अंतर आया, सारी बातें मैं बताऊंगा इसमें। तो थोड़ा ट्यून इन रहना, इसको सीरीज बना देंगे हम, उसको देखना। लेकिन akhilesh yadav का यह कहना कि अगर सांड की वजह से अगर आपने परिवार के किसी की मृत्यु अगर हुई है तो हम आपको 5 लाख का मुआवजा देंगे, ये वाकई क्यों हो रहा है मैं आपको समझाता हूं। देखो अभी आपको याद होगा कि योगी आदित्यनाथ अभी एक कानून लेकर आए थे इलीगल स्लॉटर हाउसेज जो कट्टी खाने हैं उनको बंद करने का। अब उसको बंद तो करा दिया, लेकिन एग्जीक्यूशन करने का जब वक्त आता है उसमें फेल हो जाते हैं। बहुत सारी चीजें उन्होंने की, बोला कि अगर जो कोई पशु है उसको गौशाला के अंदर पहुंचाओ, लेकिन सरकार की तरफ से गौ, एक गौ के ऊपर जो खर्च किया जाने वाला पैसा है वो सिर्फ इतना है, यानी कि महीने भर में इतना पैसा दिया जा रहा है अपनी गौ को पा-, पेट पालने के लिए। ये अपने आप एक बहुत बड़ा विरोधाभास लगता है, पहली बात। और दूसरी बात, अब आपने कई बार इस चीज को देखा होगा कि किसान कई बार कह रहे हैं कि जो गाय आपने जो कट्टी खाने बंद किए हैं, आपने बंद तो कर दिए, लेकिन इन आवारा पशुओं का आपने क्या किया। एक सवाल आपके मन में आएगा कि आवारा पशु किसे कहते हैं। देखो वो पशु जो घर का है ना घाट का है। देखो आप अगर देखो मैं गाय रखूंगा, गाय मैंने रखी, वो दूध देना बंद कर दिया, जो मेरा आय का जो स्रोत था वो दूध था, अगर नहीं भी था तो मेरी बचत हो रही थी मैं कि दूध के लिए कहीं बाहर नहीं जा रहा हूं, मेरा पैसा ही बच रहा है। अब एक स्टेज आती है जब गाय वो दूध नहीं देती, जब वो दूध नहीं देती आप क्या करेंगे, उस गाय को बाहर छोड़ देते हैं। इलीगल स्लॉटर हाउसेस है नहीं और आप बाहर छोड़ देते हैं, और जो पशु है वो ना तो गौशाला जा पा रहा है और ना वो पशु क्या कहते हैं अपने घर में जा पा रहा है मालिक के पास। अब वो पशु क्या करता है, जैसे खेत होता है ना खेत, उस खेत में जाना शुरू कर देता है, वहां फसल होती है, फसल को बेकार कर देता है, खा जाता है, खराब कर देता है। नुकसान किसका होता है, नुकसान किसका होता है, अल्टीमेटली किसान का होता है। अब जो किसान क्या करता है, उनको मारता है, पीटता है, भगाता है, सड़क पे कर देता है। अब सड़क पर जाने के बाद आपने देखा होगा कई सारे एक्सीडेंट, ये देखिए स्क्रीनशॉट, कई सारे जो एक्सीडेंट होते हैं वो इसी वजह से होते हैं। जो पशु हैं वो हाईवे के बीचों बीच खड़े हो जाएंगे, अभी गाड़ी के सामने आ जाए खड़े हो जाएंगे, और कई बार आपस में सांड लड़ने लगते हैं तो उसमें चोट गाड़ी को पहुंचती है, आपको पहुंचती है, सबको पहुंचती है। और खेत में जब किसानी उनकी रखवाली कर रहा होता है खेतों की, तो उन पशु को रोकने चक्कर में उनको चोट पर पहुंचती है और पता चलता है कि किसान की भी मृत्यु हो जाती है। ये सारे आंकड़े आपके स्क्रीन के ऊपर हैं। तो ये सब चीज देखने के बाद मेरे दिमाग में आया कि यार डाटा तो वास्तव में है चिंताजनक। यहां पर akhilesh yadav ने नब्ज पकड़ ली, बोला कि देखो अगर हम आपको मुआवजा दे रहे हैं तो सिर्फ और ये मुआवजा से पैसा देने के लिए नहीं है, ये किसानों के जीवन यापन से जुड़ी हुई समस्या है और उसको हमें खत्म करना है। अभी आवारा जो पशु है, देखो बहुत सारी चीज, सुधीर चौधरी का मुझे ये वीडियो है, ये पर्सनली अच्छा लगा मुझे कि अगर आपके घर में गाय है और वो दुधारू गाय नहीं है, वो आपको दूध नहीं दे रही है, आप उसको घर भेज, भेजने के बजाय आप उसको अपने घर में रखिए। एक जो आपका गोबर है, जो मूत्र है, उसको इकट्ठा कीजिए, उस एनजीओ को दीजिए, वो एनजीओ आपको कुछ हजारों रुपए देने जा रहा है और आप उसका इस्तेमाल कीजिएगा। और गो कास्ट का कंसेप्ट चल रहा है तो इसका बढ़ावा सरकार को भी देना चाहिए ना, सरकार को बताना चाहिए अगर आपके घर में दुधारू गाय अगर नहीं है, अगर है भी अगर आप दूध नहीं दे रही है तो आप कैसे उससे हजारों रुपए फिर भी कमा सकते हैं। अगर इस योजना पर, इस इनिशिएटिव पर पॉलिसीज बने, इसके एग्जीक्यूशन पे बात हो, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो समस्या है ना कि बाहर आपको गाय सांड दिखाई दे रहे हैं, खड़े खड़े दिखाई दे रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा उनके साथ और हमें और आपको इनडायरेक्टली नुकसान होता है, तो वो होना बंद हो जाएगा। सिंपल सी बात है। तो सुधीर चौधरी का जो लिंक है मैं आपको दे सकता हूं। अब मैं एक बात बताता हूं, अभी फसल का मौसम है, गेहूं खड़े हुए हैं, बहुत सारी फसलें खड़ी हुई हैं, दो महीने तक ऐसे रहेगा और अगर इसमें कोई सांड या फिर कोई गाय या फिर कोई पशु आ जाता है तो उसमें किसानों का नुकसान होता है, है ना, सिंपल सा होगा। मानसिक तौर पे तो बेचारा किसान तो बेचारा उसको तो बहुत ज्यादा क्षति पहुंचेगी, आर्थिक तौर पे भी उस किसान को नुकसान पहुंचेगा, ये बात आपको पता है। एक मैं आपको डाटा देता हूं कि योगी सरकार ने एक सर्वे कराया था कि भैया एक बात तो बताओ कि गौशाला में गाय पहुंच नहीं रही है, अगर पहुंच रही है तो वहां जगह नहीं गौ रखने के लिए। अब एक सर्वे करवाया कि ये बताइए कि साहब कि पूरे इस राज्य के अंदर लगभग कितने ऐसे पशु हैं जो इसको आवारा की श्रेणी में रखा जा रहा है। आवारा का मतलब वही जो घर का ना घाट का। तो एक सर्वे कराया गया और सर्वे में पता चलता है आवारा पशुओं की संख्या साढ़े सात लाख के करीब है। खेतों के अलावा हाईवे पर यह आवारा पशु अक्सर दुर्घटना की वजह बन जाते हैं। योगी सरकार ने बहुत सारी स्कीम चलाई है, योजना बनाई है, पैसे भी देते हैं, लेकिन जो आवारा पशु है वो इनकी योजनाओं से कई ज्यादा विकराल रूप ले चुका है। सात लाख का आंकड़ा अगर आप सोचेंगे ये अपना में एक डर देने वाला है। शहरों में और मुझे नहीं मिलता, देखो शहर में दिल्ली दिल्ली आप जहां भी रहते होंगे आवारा पशु आपने कहां देखे होंगे, लेकिन पिचहत्तर फीसद जो यूपी है वो गांव के अंदर बसती है। अगर वहां अगर आप देखेंगे इस चीज को तो वहां जो akhilesh yadav की जो पहल है ये वाकई आ, कह सकते हैं किसानों के लिए एक हितकारी होने वाली है। और योगी आदित्यनाथ यहां पर अब बैकफुट पे नजर आएंगे। योगी आदित्यनाथ अब इसकी क्या काट निकालते हैं और क्या करने वाले हैं ये आने वाला वक्त बताएगा।
ऑल इन ऑल आपको पूरी कहानी समझ में आ गई होगी कि मैं भी इसको मीम समझ रहा था, मैं तो इसको मजाक समझ रहा था, लेकिन इस पर बात ना करना ही सबसे बड़ा मीम है और सबसे बड़ा ही मजाक है। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।